तो दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों टेक्सटाइल इंडस्ट्री का एक बेहतरीन PENNY STOCK जिसका प्राइस चल रहा है अभी अट्ठावन रुपये साठ पैसे, ठीक है। ये ट्राइडेंट नहीं है दोस्तों, ठीक है, उसके ही कंपैरिजन में एक दूसरा स्टॉक मिला है, ठीक है। तो हम इस पे आज फोकस करने वाले हैं, ठीक है। लास्ट एक महीने की अगर मैं बात करता हूं तो डेढ़ परसेंट तक का इसने तेजी दिखाया है। छः महीने की मैं बात करता हूं दस परसेंट का, और ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है और लगभग बारह सौ परसेंट का अभी तक मूवमेंट करके वो खड़ी हुई है मार्केट में, ठीक है। तो आप देखते हैं इसका फंडामेंटल कंडीशन हमें किस प्रकार से देखने को मिल रहा है। तो यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों, आपको यह कंपनी एनएससी बीएसई दोनों पे लिस्टेड मिलेगी। ट्राइडेंट का मार्केट कैप काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इस कंपनी का मार्केट कैप बानवे करोड़ के आसपास का है। पी अर्निंग रेशियो शो नहीं हो रहा है, ठीक है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय आप देख सकते हो नौ दशमलव छः परसेंट के आसपास है। रिटर्न ऑन इक्विटी छः दशमलव छियालीस परसेंट के आसपास है, ठीक है। फेस वैल्यू भी अच्छा है, डिविडेंड यील्ड भी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, ठीक है। साथ में अगर हम देखें तो अभी डीएमए के आसपास ही वो ट्रेड कर रहा है। आप अगर आप देखेंगे तो ये जो येलो रो है ये 50 डीएमए है और जो ये ब्लैक रो है ये 200 डीएमए है, ठीक है। तो 200 डीएमए का सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ऊपर उसको रिजेक्शन मिल रहा है किसका, 50 डीएमए का। तो वहां से टेस्ट करके वो बार-बार नीचे आ रहा है। एक बार अगर वो ऊपर चले जाता है, जैसे यहाँ पर गया हुआ था, तो वो अच्छा खासा ऊपर हमें मोमेंटम दिखा सकता है, ठीक है। उसके साथ ही हम देखेंगे कि कंपनी का जो डेट फ्री, ठीक है, कंपनी दोस्तों बहुत अच्छी डेट फ्री है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। कंपनी के ऊपर कोई कर्जा नहीं है और कंपनी का एक्सपेक्टेशन है कि मैंने आने वाले जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो अच्छा रहने वाला है, ठीक है। तो इस कंपनी का क्यू फोर का रिजल्ट कैसा रहेगा वो अपडेट हम आपको करेंगे और कंपनी का जो डिविडेंड देने का तरीका है वो आप देख सकते हो कितना शानदार है, ठीक है। नेगेटिव क्वालिटी की अगर मैं बात करता हूं तो लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर्स ने थोड़ा सा हिस्सेदारी कम किया है, ठीक है। और कंपनी का जैसे deliver a poor sales growth बताया जा रहा है पास्ट फाइव ईयर का, ठीक है। और कंपनी का जो इक्विटी का परफॉर्मेंस है लास्ट तीन साल का वो थोड़ा कमजोर देखने को मिल रहा है। तो ऐसा कुछ पॉजिटिव और ऐसा कुछ नेगेटिव क्वालिटीज भी हमें देखने को मिलता है कंपनी के अंदर। साथ में क्वार्टरली रिजल्ट की अगर मैं बात करता हूँ, फिगर्स इसके भी करोड़ के देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूँ लास्ट दो क्वार्टर्स के परफॉर्मेंस की, तो आप देख सकते हो जून यहाँ पर पेंडेमिक आया था सेकेंड वेव, लेकिन सितंबर में एक रिकवरी हुई थी, लेकिन दिसंबर में कंपनी का परफॉर्मेंस थोड़ा सा नीचे आ चुका था, ठीक है। उसके साथ ही नेट प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूँ तो नेट प्रॉफिट में कंपनी ने अच्छा खासा मुनाफा कमाया है, क्योंकि दोस्तों सितंबर क्वार्टर में क्या हुआ था, कंपनी ने सेल्स को मेंटेन करने के लिए खर्चे को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया था, ठीक है। मार्केट में अपनी वैल्यू को दोस्तों जिस कदर है उस कदर बनाने के लिए कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च किया था, तो वो पैसा दोस्तों कहाँ पर चले गया, खर्चे में चले गया। उसके साथ ही सालाना तौर का अगर हम परफॉर्मेंस देखेंगे तो आप मार्च 2010 से कंपेयर कर सकते हो। मार्च 2010 में कंपनी ने पूरे साल भर में इक्कीस सौ उन्यासी करोड़ की सेल्स की थी, लेकिन 11 के बाद 12, 13, 14 यहाँ पर दोस्तों कंपनी की जो सेल्स है वो बहुत कम हो चुकी थी और मार्च 21 में आते आते वहाँ पर अंठानवे करोड़ की बची हुई है, ठीक है।
इतनी सेल्स इन्होंने मार्च 21 में की थी। और नेट प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूं तो नेट प्रॉफिट भी 5 करोड़, 3 करोड़, 6 करोड़ ये पूरे साल भर का देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके साथ ही अगर हम परसेंटेज वाइज कुछ कंपेयर करें तो आप देख सकते हो कि कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है 10 साल पहले 5% था, लेकिन अभी 17% है। प्रॉफिट ग्रोथ की अगर मैं बात करता हूँ 10 साल पहले 7% माइनस में था, लेकिन अभी 107% माइनस में है, ठीक है। स्टॉक का परफॉर्मेंस लास्ट एक साल में 40% के आसपास का रिटर्न देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके साथ ही अगर मैं बात करता हूं दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप देख सकते हो प्रमोटर्स के पास अच्छा खासा स्टेक है, ठीक है, और डीआईआई का कोई स्टेक नहीं है, और एफआईआई का भी काफ़ी अच्छा स्टेक देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। सॉरी एफआईआई नहीं, पब्लिक है ये, ठीक है। तो इसमें डीआईआई नहीं है, गवर्नमेंट नहीं है, एफआईआई कुछ भी इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कंपनी दोस्तों शायद थोड़ी सी उनके डिफिकल्ट लग रही है फंडामेंटल कंडीशन के कारण, ठीक है। अब ये ऐसे इन्वेस्टर के लिए PENNY STOCK है, ठीक है, जो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा रिस्क लेना चाहता है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा मार्केट में पैसा डालना चाहता है। वो ये सोचता है कि मैं पैसा डाल के एक बड़ा आदमी बन जाऊं एक छोटे से स्टॉक में, ठीक है, मैं रिस्क ले सकता हूं, मैं पैसा डुबाने के लिए तैयार हूं, ठीक है। तो उस बंदे के लिए स्टॉक सही हो सकता है। बाकी दोस्तों जो लॉन्ग टर्म के लिए अगर मार्केट में आया है कि मुझे लॉन्ग टर्म के लिए मार्केट में रहना है, डिविडेंड खाना है, ठीक है, और मार्केट की हर चीज़ को मेरे को पहचानना है, तो दोस्तों वो ये स्टॉक उन व्यक्तियों के लिए नहीं है, ठीक है। तो हम किस कंपनी की बात करें आप यहाँ पर देख सकते हो। तो दोस्तों हम बात करें वेंजीमन लिमिटेड की, ठीक है, जो एक टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम करता है। आप टेक्सटाइल में दोस्तों आप देख सकते हो कि ट्राइडेंट भी करता है, लेकिन ट्राइडेंट का क्या फंडामेंटल कंडीशन है, ठीक है, और वेंजीमन लिमिटेड का क्या फंडामेंटल कंडीशन है, जो मैंने अभी आप लोगों को दिखा के लाया हूं, ठीक है। तो ऐसे ही नहीं दोस्तों PENNY STOCK में उठा के हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, पूरा टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस करना चाहिए, तभी हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ठीक है। तो जो मैंने बताया कि जो रिस्क लेना चाहता है वो इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकता है, ठीक है, जो रिस्क लेना नहीं चाहता है दोस्तों वो बिल्कुल भी इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, ठीक है। जो लॉन्ग टर्म के लिए मार्केट में आया है वो तो बिल्कुल इस स्टॉक से दूर रहा है। ये मेरा रिकमेंडेड नहीं है, मेरा पर्सनल ओपिनियन बात बोल रहा है, ठीक है। तो ये था एक स्टॉक जिसके बारे में हमने आप लोगों को अपडेट किया। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।